Hello friends, my name is Arshpreet और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं the moving coil galvanometer. मैंने चैप्टर थ्री में जब आपको मीटर ब्रिज एंड पोटेंशियोमीटर के बारे में पढ़ाया था, उसमें मैंने ये टर्म यूज़ की थी galvanometer. उसमें मैंने आपको सिर्फ इंट्रोडक्शन दी थी galvanometer की कि galvanometer is an electrical instrument that detects even a small amount of current. आज हम इन डिटेल पढ़ेंगे इसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में, इसकी वर्किंग के बारे में एंड इसके वर्किंग प्रिंसिपल के बारे में। शुरू करते हैं इसकी कंस्ट्रक्शन से। देखिए फ्रेंड्स, इसमें एग्जैक्टली दो स्टेशनरी स्ट्रॉन्ग सिलेंड्रिकल मैग्नेट्स होते हैं। अब देखिए, ये मैंने लिया हुआ है कर्व्ड मैग्नेट। कर्व्ड क्यों लिया है? मैं ऐसा भी तो ले सकती थी, नॉर्थ एंड साउथ, बट यहाँ पर हम क्या यूज़ कर रहे हैं? कर्व्ड मैग्नेट्स लाइक दिस। ये ऐसा क्यों यूज़ कर रहे हैं हम? देखिए फ्रेंड्स, जितनी ज़रूरी इसकी कंस्ट्रक्शन समझनी है उतना ही ज़रूरी ये समझना है कि हर एक कंपोनेंट यहाँ पर क्यों लगा है। बेसिकली हमने यहाँ पर सिलेंड्रिकल मैग्नेट्स ही क्यों लगाए हैं, ताकि हम रेडियल magnetic field प्रोड्यूस कर सकें। रेडियल magnetic field क्या होती है? ये एक पॉइंट पर जाकर फोकस होती है। आप देख सकते हैं लाइंस ऐसे जा रही हैं। सपोज अगर ये कोई सर्कल है तो यहाँ से यहाँ से जब भी मेरे पास फील्ड लाइंस निकलेगी वो हमेशा कहाँ पर जाके फोकस हो रही हैं? On this point. सिमिलरली यहाँ पर भी क्या है, लाइंस सारी कहाँ पर फोकस होती हैं? एक पॉइंट पर जाकर। उसके बाद यहाँ पर क्या लगा है मेरे पास? एक आयरन कोर लगा हुआ है। ये देख सकते हैं ये रेड वाला circle, this is soft iron core. Soft iron core से क्या मतलब होता है, हम यहाँ पर क्यों यूज़ करते हैं इस मटेरियल को? बिकॉज इनकी बहुत ही हाई परमिएबिलिटी होती है, बहुत ही हाई परमिएबिलिटी होती है। अब देखिए, हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे अबाउट क्लासिफिकेशंस ऑफ मटेरियल्स। उसमें हम पढ़ेंगे थ्री टाइप्स के मटेरियल्स के बारे में, डायामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक एंड फेरोमैग्नेटिक। यहाँ पर जो सॉफ्ट आयरन कोर मैंने लिया हुआ है, बेसिकली ये क्या होता है, ferromagnetic material. Ferro ferromagnetic material. Ferromagnetic material basically क्या होते हैं, जिन्हें अगर हम एक्सटर्नल magnetic field में प्लेस करें तो वो उस magnetic field को अपोज नहीं करते। उन मटेरियल्स को क्या बोलते हैं हम? फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स। सपोज ये मेरे पास कोई फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है, मैंने इस मटेरियल के ऊपर वायर को क्या कर दिया है, वाउंड कर दिया है। आप ये देख सकते हैं रेड वायर्स, इनको हम वायर्स भी बोल सकते हैं या हम इनको कॉइल भी बोल सकते हैं। बेसिकली मैंने इस वायर्स को लेकर इस आयरन कोर के ऊपर वाउंड कर दिया है, बट ये जो आयरन कोर है ये अभी भी अपने एक्सिस के अबाउट रोटेट कर सकता है। इसकी मैंने रोटेशन पर कोई पाबंदी नहीं लगाई है, अभी भी ये क्या कर सकता है, रोटेट कर सकता है। और इसमें क्या लगा है, स्प्रिंग लगा हुआ है और इस स्प्रिंग के साथ अटैच है एक पॉइंटर जो बेसिकली ऊपर जाके अटैच किया गया है मीटर स्केल के साथ, जिस पे हम डिफ्लेक्शन की रीडिंग को स्टडी करते हैं। अब this was all about the construction. अब हम देखेंगे ये वर्किंग क्या होता है इसका। वर्किंग स्टार्ट करने से पहले इसका हम वर्किंग प्रिंसिपल समझ लेते हैं। मैंने आपको लास्ट वीडियो में पढ़ाया था अबाउट अ रेक्टेंगुलर लूप, जिसको हमने एक्सटर्नल magnetic field में प्लेस कर दिया था। उसके ऊपर नेट फोर्स तो ज़ीरो था बट नेट टॉर्क ज़ीरो नहीं था, जिसकी वजह से वो रोटेट कर रहा था। उसी प्रिंसिपल पे हमारा galvanometer काम करता है। इसमें क्या होता है, बेसिकली जब इस कॉइल में करंट ट्रेवल होता है उसकी वजह से क्या होगा, एक टॉर्क एक्ट होता है और ये और ये जो पूरा सॉफ्ट आयरन कोर है ये क्या करता है, रोटेट करना स्टार्ट कर देता है। और उस रोटेशन की वजह से मेरे पास क्या आता है रोल में, टॉर्क रोल में आता है। हमने टॉर्क का फॉर्मूला लास्ट वीडियो में निकाला था, torque was M cross B. M यहाँ पे क्या था, मैंने आपको लास्ट वीडियो में एक्सप्लेन किया था, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट। जब इसको खोल लेंगे हम, एम बी साइन थीटा, और एम की वैल्यू क्या होती थी, करंट इनटू एरिया। सो यहाँ से मेरे पास टॉर्क क्या आ गया, current into area into B sine of theta. अब आप देख सकते हैं वहाँ पे जो हमने रेक्टेंगुलर लूप लिया था वो एक सिंगल लूप था, बट यहाँ पर क्या है, बहुत सारी वायर्स हैं, one two three like so on. अगर मैं मान लेती हूँ कि हर एक वायर में से करंट ट्रेवल कर रहा है आई, तो अगर एन वायर्स हैं तो टोटल करंट कितना हो जाएगा, आई इंटू एन। सो मेरे पास टॉर्क का जो फॉर्मूला आएगा उसमें एडिशनल एक साथ में क्या आ जाएगा, N. Torque is equals to N I A B sine theta. अब थीटा यहाँ पे कौन सा एंगल है, एरिया वेक्टर के बीच में और magnetic field के बीच में। अब देखिए बेसिकली मेरे पास ये जो कॉइल है वो इस सरफेस पर पड़ा है, तो इसका एरिया वेक्टर दो ही पॉसिबिलिटीज़ है हमारे पास, या तो नीचे को हो सकता है या फिर ऊपर को हो सकता है, बिकॉज एरिया वेक्टर हमेशा परपेंडिकुलर टू द सरफेस रहता है। और magnetic field लाइंस आप देख सकते हैं हमेशा नॉर्थ टू साउथ निकलती हैं, तो magnetic field लाइंस हमेशा ऐसे जा रही होंगी और एरिया वेक्टर ऊपर है, तो इन दोनों के बीच में एंगल कितना बनेगा, 90 डिग्री। और साइन ऑफ 90 की वैल्यू क्या होती है, 1, इसलिए साइन थीटा वहाँ से हट जाएगा। हमारे पास नेट टॉर्क आ जाएगा।
Torque is equals to N I A B. ये वो वाला टॉर्क है जो magnetic field की वजह से लग रहा है। अब हमने क्लास प्लस वन में पढ़ा था अबाउट स्प्रिंग। स्प्रिंग पे सपोज मेरे हाथ में एक स्प्रिंग है, सपोज मेरे हाथ में एक स्प्रिंग है, अगर मैं उस स्प्रिंग को खींचती हूँ इस डायरेक्शन में तो उस स्प्रिंग के ऑपोजिट डायरेक्शन में, मतलब जिस साइड उसकी डिस्प्लेसमेंट है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स लगता है, उसको हम बोलते हैं रिस्टोरिंग फोर्स। ये कब लगता है? जब हम लीनियर मोशन की बात कर रहे हैं। अगर हम बात करते हैं रोटेशन की तो उसमें क्या आता है? टॉर्क, और उस टॉर्क को मैं लिखती हूँ is directly proportional to theta. Theta और फाई ले लीजिए, is directly proportional to phi. Phi यहाँ पर क्या होता है? Angular displacement. Phi is angular displacement. जब आप इस प्रोपोर्शनैलिटी साइन को हटाएंगे तो आपके पास टॉर्क रिस्टोरिंग का क्या फॉर्मूला आ जाएगा? K into phi. K यहाँ पे क्या रहता है? Torsional constant. K is torsional constant. अब हम इक्वेट करने जा रहे हैं टॉर्क को विद रिस्टोरिंग टॉर्क। अब हमने एक टॉर्क निकाला था कि ये जो कॉइल है वो रोटेट कर रहा है, ठीक है, और दूसरा टॉर्क क्या था? स्प्रिंग की वजह से, और हम उन दोनों टॉर्क को क्या कर देंगे? इक्वेट कर देंगे, because torque is equals to restoring torque. Restoring torque basically क्या चाहता है कि जो मूवमेंट हो रही है, रोटेशन हो रही है इस magnetic field की टॉर्क की वजह से, वो क्या हो जाए? रिवर्स हो जाए, और जो ओरिजिनल हमारे पास पोजीशन थी कॉइल की वही पोजीशन हमारे पास वापस आ जाए। तो हम इन दोनों को क्या कर देंगे? इक्वेट कर देंगे, मतलब ये बराबर हो जाएंगे। That is N I A B is equals to K phi, phi by I. इस आई को नीचे ले जाइए, हमारे पास आ जाएगा N A B by K. N A B by K को हम क्या बोलते हैं? Galvanometer constant. This is known as galvanometer constant. इसका मतलब क्या है कि पर्टिकुलरली एक galvanometer के लिए N, A, B and K की वैल्यू क्या रहती है? फिक्स रहती है। और जो हम लेफ्ट साइड देख रहे हैं phi by I, this phi by I, इसको हम बोलते हैं करंट सेंसिटिविटी।
Phi यहाँ पर क्या है, जितनी डिफ्लेक्शन का एंगल हो रहा है, 30 degree, 40 degree, like so on. तो फाई बाय आई यहाँ पे क्या है, current sensitivity. Current sensitivity is defined as deflection per unit current, deflection per unit current. अब देखिए करंट सेंसिटिविटी को आप कैसे समझेंगे। सपोज हमारे पास दो गैल्वेनोमीटर्स हैं, G1 and G2। दोनों गैल्वेनोमीटर्स 10 माइक्रोफैरेड का करंट ही मेजर कर रहे हैं, 10 माइक्रो एम्पियर का करंट ही मेजर कर रहे हैं। ये एंगल दे रहा है डिफ्लेक्शन का 30 डिग्री एंड ये एंगल दे रहा है 180 डिग्री। अब मेरा क्वेश्चन है कि इन दोनों गैल्वेनोमीटर्स में से बेस्ट galvanometer कौन सा होगा। ध्यान से सोचकर देखिए कौन सा होगा। 180 वाला जो डिफ्लेक्शन शो कर रहा है वो वाला होगा या फिर 30 डिग्री की जो डिफ्लेक्शन शो कर रहा है वो वाला होगा। My answer is G1 will be better. क्यों? देखिए 180 की डिफ्लेक्शन मतलब हमारे पास टोटल 180 की डिफ्लेक्शन पॉसिबल है। इसमें टोटल 10 माइक्रो एम्पियर्स मेजर करने के बाद ये पूरा डिफ्लेक्ट हो चुका है। मतलब अगर मुझे 11 माइक्रो एम्पियर का करंट मेजर करना है यूजिंग galvanometer 2, तो वो मैं मेजर ही नहीं कर सकती। 180 के बाहर क्या डिफ्लेक्शन शो करेगा, तो ये क्या है, बेटर नहीं है, और ये मेरे पास क्या है, बेटर है। ठीक है, अब हम आगे डिस्कस करेंगे क्या, वोल्टेज सेंसिटिविटी। वोल्टेज सेंसिटिविटी क्या होता है? सिंपली जो आपने यहाँ पर रूल फाइंड किया था, phi by I is equals to N A B by K, इसको एग्जैक्टली लिखिए वहाँ पे। अब ओम्स लॉ का यूज करके हम आई की वैल्यू डाल सकते हैं वी बाई आर, तो phi by V, V by R आएगा तो आर ऊपर चला जाएगा और हमारे पास मल्टीप्लाई में इस साइड आ जाएगा। This phi by V is known as voltage sensitivity. अब मेरा क्वेश्चन है कि हम करंट सेंसिटिविटी को एंड वोल्टेज सेंसिटिविटी को कैसे बढ़ा सकते हैं। देखिए करंट सेंसिटिविटी में जो ए, बी एंड के वाला फैक्टर है, ये तो क्या है, कॉन्स्टेंट्स हैं। अगर मैं एन को इंक्रीज कर दूं, एन यहाँ पे क्या था, नंबर ऑफ टर्न्स, जो ये आप टर्न्स देख रहे हैं, मैंने आपको बताया था कि अगर ये सॉफ्ट आयरन कोर है और इसके ऊपर वायर्स लगी हुई हैं, वायर्स वाउंड की गई हैं, तो अगर मैं इस वायर के नंबर ऑफ टर्न्स को बढ़ा देती हूँ, एन की वैल्यू को इंक्रीज कर देती हूँ, तो मेरे पास क्या है, phi by I that is Current sensitivity is directly proportional to N, तो फाई बाय आई की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। सिमिलरली अगर आप इस साइड आए, दैट इज वोल्टेज सेंसिटिविटी में, तो आप बोलना चाहेंगे कि अगर मैं एन की वैल्यू को इंक्रीज कर रही हूँ तो यहाँ पे भी वोल्टेज सेंसिटिविटी इंक्रीज होनी चाहिए थी, बट नहीं, यहाँ पर वोल्टेज सेंसिटिविटी इंक्रीज नहीं होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ हमारे पास एक और फैक्टर पड़ा है, दैट इज आर। अब आप सबको पता है, मैंने आपको पढ़ा रखा है ये formula, that is R is equals to rho L by A. अब देखिए, अगर एन की वैल्यू बढ़ रही है, टर्न्स बढ़ रही हैं, तो मतलब मुझे वायर की लेंथ भी बढ़ानी पड़ेगी, तो लेंथ भी क्या हो रही है, इंक्रीज। और अगर लेंथ इंक्रीज हो रही है तो रेजिस्टेंस भी क्या हो रही है, इंक्रीज। तो अगर मैं इसमें एन की जगह टू एन ले लूँ तो मेरे पास आर की जगह भी क्या हो जाएगा, टू आर। और ये टू का फैक्टर ऊपर नीचे कट जाएगा और ऑन द होल मैं बोल सकती हूँ कि वोल्टेज सेंसिटिविटी भी क्या रहेगी, कांस्टेंट। तो ये ज़रूरी नहीं है कि अगर मैं एन की वैल्यू को इंक्रीज़ कर रही हूँ तो करंट सेंसिटिविटी अगर बढ़ रही है तो वोल्टेज सेंसिटिविटी भी बढ़े। अब हम आगे डिस्कस करेंगे galvanometer as an ammeter and galvanometer as a voltmeter. अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं galvanometer as ammeter and galvanometer as voltmeter. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे galvanometer एज एमीटर। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं इसकी प्रॉब्लम्स क्या हैं। दो प्रॉब्लम्स हैं इसमें बेसिकली। पहली प्रॉब्लम क्या रहती है galvanometer की कि ये बहुत ही सेंसिटिव है to the current flowing through it. Sensitive का मतलब क्या है कि माइक्रो एम्पियर्स के करंट के लिए भी फुल डिफ्लेक्शन शो कर देता है। एंड दूसरी डिसएडवांटेज इसकी क्या है, देखिए अब जब भी हमें करंट को मेजर करना होता है हमेशा हम कैसे किस में मेजर करते हैं, सीरीज में। बिकॉज ये मैंने आपको पढ़ा रखा है जब मैंने आपको कॉम्बिनेशंस ऑफ रेजिस्टर्स पढ़ाया था कि हमेशा सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट क्या रहता है, सेम, एंड हमेशा पैरेलल कॉम्बिनेशन में वोल्टेज क्या रहती है, सेम। तो अगर मुझे करंट को मेजर करना है तो मुझे galvanometer को सीरीज में लगाना पड़ेगा। अब देखिए इस galvanometer की भी कुछ अपनी रेजिस्टेंस होगी, राइट। सपोज इसकी रेजिस्टेंस को हम ले लेते हैं जी, इसकी रेजिस्टेंस क्या है, जी। तो जब करंट इस पाथ से आएगा तो यहाँ पर भी कुछ रेजिस्टेंस है और यहाँ पर भी कुछ रेजिस्टेंस है, और हमें करंट का फॉर्मूला पता है, current is equal to V by R. तो अगर रेजिस्टेंस की वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो करंट की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी और हमें एग्जैक्ट उतने अमाउंट का करंट नहीं मिलेगा जितना हमें चाहिए था। मतलब करंट की जो यहाँ पर वैल्यू मिलेगी इज नॉट एक्चुअल वैल्यू। तो इसका सोल्यूशन क्या हुआ, हमने क्या करा कि एक पैरेलल में शंट रेजिस्टर लगा दिया। शंट रेजिस्टर का जो अमाउंट है that is S is very very less than G.
This is very important condition जो आपको याद रखनी है कि जो शंट रेजिस्टर हम लगा रहे हैं उसकी रेजिस्टेंस बहुत कम होनी चाहिए एज कंपैरेटिव टू जी। अब हम देखते हैं कि सोल्यूशन करने के बाद हमारे पास सर्किट कैसा बना। अब हम लगाने जा रहे हैं शंट रेजिस्टर। शंट रेजिस्टर हमेशा लगता है इसके पैरेलल में, लाइक दिस, ठीक है। अब हम अलग से सर्किट बना लेते हैं। मेरे पास टोटल करंट था ये आई, टोटल करंट था आई, ये था galvanometer और नीचे लगा हुआ है शंट रेजिस्टर एस, और इसकी जो रेजिस्टेंस होगी वो कुछ होगी जी, ठीक है। यहाँ से जो करंट फ्लो करेगा वो होगा आई जी और जो यहाँ से करंट फ्लो होगा वो होगा आई एस। तो total current I is equals to I G plus I S. हमारे पास एक इक्वेशन आ गई। अब दूसरा, अगर हमें एस की वैल्यू फाइंड करनी है तो वो हम कैसे फाइंड करेंगे? किरचॉफ सेकेंड लॉ को यूज़ करके। ये भी मैंने आपको करवा रखा है अच्छे से, Kirchhoff second law, that is Kirchhoff's voltage law. उसमें क्या करना होता था, सबसे पहले आपको करंट की डायरेक्शन देखनी होती थी, उसके बाद आपको लूप सिलेक्ट करना होता था। लूप क्या लेंगे अब हम, सपोज इस जंक्शन पॉइंट का नाम है कुछ A, this is B, this is C and this is D, और अगर मैं मूव कर रही हूँ लाइक दिस, मतलब मैंने लूप लिया है A B C D and A, तो मेरे पास क्या हो जाएगा। अब किरचॉफ सेकेंड लॉ को यूज़ करके मैंने आपको कुछ शॉर्टकट्स बताए थे कि अगर path and current same direction में फ्लो कर रहे हैं अक्रॉस रेजिस्टर तो आप उसको क्या लेते थे, नेगेटिव। अब आप देख सकते हैं करंट भी इस डायरेक्शन में जा रहा है और ये रेड वाला जो मैंने पाथ ड्रॉ किया है वो भी इस डायरेक्शन के अलोंग जा रहा है। तो यहाँ पर मेरे पास क्या हो जाएगा, minus of I S into S. S यहाँ पे क्या है, शंट रेजिस्टर। अब आ जाइए इस पॉइंट पर, यहाँ पे रास्ते में हमारे पास कुछ नहीं है, कोई रेजिस्टर नहीं है, कोई भी सेल नहीं है। जब हम यहाँ पर आएंगे तो इस galvanometer की भी कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस होगी, इसकी वैल्यू क्या होती है, जी। और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो करंट जा रहा है वो अलोंग दिस डायरेक्शन जा रहा है और पाथ हमारा इस साइड है, मतलब ये अपोज कर रहे हैं तो मतलब ये पॉजिटिव है। I G into G equals to zero using K V L. Simply हम वैल्यू फाइंड करनी है हमें एस की, तो हम एस को इधर ही रहने देंगे, सॉरी एस वाली टर्म को उधर ले जाएंगे तो पॉजिटिव हो जाएगा, डिवाइडेड बाय आई एस। यहाँ पे आप आई एस की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, यहाँ से आई एस की वैल्यू क्या हो जाएगी, आई माइनस आई जी।
So I G into G upon I minus I G. ये हमारे पास किसकी वैल्यू आ गई, शंट रेजिस्टर की। सो, हम शंट रेजिस्टर यूज करके बिल्ड कर सकते हैं galvanometer को एज एन एमीटर। अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं next application, that is galvanometer as volt meter. देखिए अब अगर मेरे पास कुछ इस टाइप का सर्किट है, ये मेरे पास कुछ पोटेंशियल है V, करंट फ्लो कर रहा है I और ये कुछ रेजिस्टेंस है R। अगर मैं कुछ वैल्यूज़ ले लेती हूँ, दैट इज़ कि करंट की वैल्यू है टेन एम्पियर्स, रेजिस्टेंस की वैल्यू है टू एम्पियर, टू ओम्स, तो V is equals to I R, तो यहाँ से V की वैल्यू क्या आ जाएगी, ten into two that is twenty volt. मतलब हमें जो मेजर करना था वो कितना आना चाहिए था, ट्वेंटी वोल्ट। बट यहाँ पर अब क्या होगा, देखिए यहाँ पे क्या है, एक जंक्शन पॉइंट, तो इस जंक्शन पॉइंट पे क्या होगा, करंट डिवाइड हो जाएगा। सपोज इस पाथ से जा रहा है कुछ नाइन एम्पियर्स, टोटल टेन एम्पियर्स था, अगर इस पाथ से जा रहा है नाइन एम्पियर्स तो नीचे वाले पाथ से जाएगा वन एम्पियर्स। और इस कंडीशन में हमारे पास V is equal to I R, अब I क्या है नाइन इंटू आर की वैल्यू टू, दैट इज एटीन वोल्ट। हमारे पास एक्चुअल वैल्यू कितनी आनी चाहिए थी, ट्वेंटी वोल्ट, बट आ कितनी रही है, एटीन वोल्ट। अब देखिए कुछ तो प्रॉब्लम है कि ये जो वन एम्पियर करंट यहाँ से जा रहा है, मैं नहीं चाहती कि इतना अमाउंट का करंट यहाँ से जाए। तो इसका सोल्यूशन क्या होगा, अब ये तो मेरी प्रॉब्लम हो गई, अब इसका सोल्यूशन क्या है कि अगर मैं इस ब्रांच में रेजिस्टेंस की वैल्यू को इंक्रीज कर देती हूँ, अगर मैं रेजिस्टेंस की वैल्यू को इंक्रीज कर देती हूँ तो मुझे पता है I is equals to V by R, अगर रेजिस्टेंस इंक्रीज हो रही है तो करंट इस पाथ से क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा और मुझे अप्रॉक्सीमेटली वैल्यू कुछ V की मिल जाएगी नाइनटीन पॉइंट एट वोल्ट। जो पहले अठारह वोल्ट मिल रही थी अब क्या मिल जाएगी, नाइनटीन पॉइंट एट वोल्ट। तो इसका सोल्यूशन क्या रहेगा, मुझे इसके साथ इन सीरीज लगाना पड़ेगा एक रेजिस्टेंस दैट इज आर एस, और उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा ग्रेटर होनी चाहिए किससे, galvanometer के रेजिस्टेंस से, that is R S should be very very greater than G. अब हम वैल्यू सॉल्व करने जा रहे हैं आर एस की। अब देखिए इसका सोल्यूशन क्या होगा, ये मेरे पास था करंट आई जी, ये galvanometer लगा था, अब इसकी रेजिस्टेंस भी मैं बाहर ही बना रही हूँ ताकि आपको इजीली सर्किट समझ आ जाए। ये जी है बेसिकली ये galvanometer की रेजिस्टेंस है और इसके साथ मैंने इन सीरीज ही लगाया है कुछ resistance R S that is very very greater than G. अब मैं वैल्यू फाइंड करना चाहती हूँ किसकी, आर एस की। तो ये कुछ लूप ऐसा कंप्लीट होगा। अब करंट की डायरेक्शन ऐसे जा रही है तो यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल होगा और यहाँ पे नेगेटिव टर्मिनल होगा। तो अब यहाँ पे भी हम क्या लगाएंगे, के वी एल। के वी एल हम पाथ सिलेक्ट करते हैं। सबसे पहले पाथ क्या ले रहे हैं हम, इस डायरेक्शन में। लूप मैंने ले लिया A B C D, loop है मेरे पास A B C D A. तो जब मैं ए से बी की तरफ मूव करी, मेरे पास रास्ते में कुछ भी नहीं था, तो यहाँ पे कुछ भी वैल्यू नहीं आएगी। आगे मैं चली, करंट इस डायरेक्शन में जा रहा था और पाथ भी सेम डायरेक्शन में था, और जब करंट और पाथ सेम डायरेक्शन में होता है तो मेरे पास एक नेगेटिव आता है, that is minus of I G into G. और सिमिलरली आगे आर एस पड़ा हुआ था, उसमें से भी कितना अमाउंट ऑफ करंट फ्लो कर रहा है, आई जी, और डायरेक्शन सेम है, करंट की भी इस साइड है और पाथ भी इस साइड है, तो minus of I G into R S. और बात आती है आगे सेल की। सेल में मैंने आपको बताया था कि जब भी हम पाथ नेगेटिव टू पॉजिटिव जाते हैं सेल में, तो जो लास्ट में आता है हम उसको लेते हैं। तो अब देख सकते हैं पाथ ऐसे जा रहा है नेगेटिव टू पॉजिटिव, तो लास्ट में आ रहा है पॉजिटिव, इसका कुछ पोटेंशियल है वी, तो हम लिखेंगे plus of V is equal to zero. और मुझे वैल्यू किसकी फाइंड करनी है, आर एस की। तो आर एस वाली टर्म को मैं उधर लेके जाऊंगी तो ये आ जाएगा V minus I G into G is equals to R S divided by I G divided by I G. तो यहाँ से मेरे पास आर एस की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आई जी से ये आई जी कट जाएगा और आर एस की वैल्यू आ जाएगी R S is equals to V by I G minus of G. तो ये मेरे पास आ गया रेजिस्टेंस कि जिसको मैं कनेक्ट कर देती हूँ अगर galvanometer के साथ इन सीरीज, तो मैं बिल्ड कर सकती हूँ galvanometer as a volt meter. इसी के साथ हमारी आज की वीडियो होती है फिनिश। हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे about Ampere circuital law. Till then keep revising and enjoy physics and stay connected with me on this channel, that is Iwiz Education.